अच्छा फिर हमारे पास बताया हुआ इसने कि Primary visual cortex और Secondary visual cortex की ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। Primary visual cortex हम डिटेल में एनाटमी में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि हमारे पास जो है वो तीन तरह किस तरह से करके लोब्स होती हैं। यहाँ पे ये जो ऑक्सीपिटल लोब होती है पोस्टीरियरली, ठीक है, इस ऑक्सीपिटल लोब में यहाँ पे हमारे पास पड़ा हुआ होता है जी Primary visual cortex area, ठीक है, और इसको हम क्या कहते हैं, एरिया सेवनटीन बी कहते हैं। So primary visual cortex area में जैसा कि हमने आई में पढ़ लिया सारे का सारा कि किस तरह वहाँ से फाइबर्स निकलते हैं और फिर डीकसेट होते हैं और फिर लेटरल जेनिकुलेट बॉडी में जाते हैं और लेटरल जेनिकुलेट बॉडी से वो सिग्नल्स कहाँ आ जाते हैं, इस Primary visual cortex में, ठीक हो गया। ये जो Primary visual cortex है इसमें सिग्नल्स के अरेंजमेंट के बारे में थोड़ा सा बताया। उसने कहा कि आई के अंदर जो बिल्कुल मिडल में रीजन होता है ना, जिसको हम मैक्यूला ल्यूटिया कहते हैं, ये जो सेंटर मोस्ट रीजन होता है ना रेटिना के अंदर, जिसे हम मैक्यूला ल्यूटिया बोलते हैं, इसके अंदर फोविया सेंट्रलिस होता है, इसमें से जो फाइबर्स जाते हैं वो जाके टर्मिनेट होते हैं यहाँ पे Primary visual cortex पे पोस्टीरियरली, ठीक है, ये बात उसने बताई हुई है। और जो पेरीफ्री से सिग्नल्स आते हैं सारे के सारे वो जाके इंटीरियरली इस तरह कंसेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में जाके टर्मिनेट होते हैं, ठीक हो गया। एक ही बात बताई हुई है। दूसरा उसने बताया हुआ है इस Primary visual cortex में अगर हम ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे तो इसका काफ़ी सारा ये जो पीछे वाला सारा एरिया है ये मैक्यूला ल्यूटिया के लिए टोपोग्राफिकली ओरिएंटेड है, और ये एरिया ज़्यादा इसलिए है क्योंकि मैक्यूला ल्यूटिया में से ही एक्यूट और प्रिसाइज विजन फोविया सेंट्रलिस में से जाती हैं और जहाँ पे जाके टर्मिनेट होती हैं, इसलिए इसकी जो रिप्रेजेंटेशन है या टोपोग्राफिकल ऑर्गेनाइजेशन है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। बाकी इसमें ऐसा कोई बात नहीं बताई हुई, ये डायग्राम से भी वो बता रहा है हमारे पास कि ये हमारे पास क्या है, ऑक्सीपिटल लोब है और उसके अंदर ये Primary visual cortex है और ये सारे का सारा Secondary visual cortex है या Secondary एसोसिएटेड एरिया है। ये जो Primary visual cortex है इसमें ये हमारे पास मैक्यूला ल्यूटिया का पोस्टीरियरली रीजन नज़र आ रहा है और बाकी पेरीफ्री के लिए ये रीजन है और मैक्यूला ल्यूटिया का रीजन काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। उसके बाद वो बात कर रहा है कि हमारे पास ये जो Secondary विजुअल एरिया है ये इस Primary विजुअल एरिया के सुपीरियरली, इंफीरियरली आगे की तरफ और इस तरह से जो है वो पड़ा हुआ है। इस Primary visual cortex में जितने भी सिग्नल्स आते हैं वो ट्रांसमिट होकर कहाँ जाते हैं, Secondary visual cortex में। और ये Secondary visual cortex हमारे पास ब्रॉडमैन एरिया 18 बताया हुआ है यहाँ पे, जबकि एनाटमी में हमने 19 भी पढ़ा हुआ है साथ में, ठीक है। तो सिग्नल्स जब यहाँ पे जाते हैं Secondary विजुअल एरिया में तो सिग्नल्स यहाँ पे जाके एनालाइज होते हैं, कंपेयर होते हैं प्रीवियस मीनिंग्स के साथ, पास्ट एक्सपीरियंसेस के साथ। जैसे हम कोई चीज़ देखते हैं तो सिग्नल डायरेक्ट कहाँ चले जाते हैं, Primary visual cortex में। ये मेन जगह है जहाँ पे सिग्नल्स आके टर्मिनेट करते हैं। फिर एक सेकंड के बाद हम क्या कहते हैं, ये चीज़ मैंने पहले देखी हुई है, ये मैंने फ़लाँ मूवी में, फ़लाँ ड्रामे में ये देखा हुआ है, तो वो इन्फॉर्मेशन यहाँ से यहाँ जाती है, पास्ट एक्सपीरियंस के साथ कंपेयर होती है और Secondary visual cortex आपको उस इन्फॉर्मेशन को एनालाइज करने में, उसको रिकग्नाइज करने में, डाइसेक्ट करने में हेल्प करता है। सो ये Secondary विजुअल एरिया का फंक्शन है। अब अगेन जो है यहाँ पे आगे वो क्या बात कर रहा है कि ये जो Primary visual cortex है ना, बाकी तमाम कॉर्टेक्स की तरह जैसा कि हमने सी एन एस मॉड्यूल में पढ़ा हुआ है कि सारे कॉर्टेक्स में हमारे पास तकरीबन सिक्स लेयर्स होती हैं, सेरिबेलम में थ्री लेयर्स होती हैं, इस Primary visual cortex के पास भी सिक्स लेयर्स हैं जिनमें इनपुट सिग्नल्स आके टर्मिनेट होंगे, ठीक है। इसको हम यहाँ बुक से ही कर लेते हैं। यहाँ पे उसने बताया हुआ है कि हमारे पास ये जो Primary visual cortex है ना, इसके पास भी सिक्स लेयर्स हैं। ये लेयर वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है। और इनपुट सिग्नल जो आ रहे हैं ना दोनों तरफ से, या तो हमारे पास आ रहे हैं मैग्नो सेलुलर लेयर से डॉर्सल जेनिकुलेट बॉडी की, या फिर पार्वो सेलुलर यानी जो लेयर थ्री, फोर, फाइव और सिक्स है, या फिर लेयर वन एंड टू है, ठीक है।
यहाँ से जो सिग्नल्स आ रहे हैं वो भी आके बाकी तमाम कॉर्टेक्स की तरह लेयर फोर में ही इनपुट आ रहा है सारे का सारा। बस मसला ये है कि यहाँ पे जो लेयर फोर है ना उसकी फर्दर सब डिवीजन हुई हुई है। अगर सिर्फ हम बात करेंगे मैग्नोसेलुलर की तो यहाँ पे आप देखो कि जो लेयर फोर है उसकी फर्दर सब डिवीजन है A B C alpha C beta. तो मैग्नोसेलुलर वाले जो इनपुट फाइबर्स जा रहे हैं हमारे पास वो कहाँ जा रहे हैं, वो जा रहे हैं सी अल्फ़ा के पास, ठीक है। अब पीछे हमने पढ़ा है कि मैग्नोसेलुलर लेयर में हमारे पास जो डॉर्सल लेटरल जेनिकुलेट बॉडी है उसकी लेयर वन एंड टू है और ये इनपुट कहाँ से लेते हैं, एम रेटिनल गैंग्लियन से, और ये हमारे पास फास्ट कंडक्टिंग होते हैं लेकिन ब्लैक एंड वाइट विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इनपुट यहाँ जा रहा है और यहाँ से फिर इनपुट ऊपर और नीचे की तरफ डिस्पर्स हो रहा है, ठीक है। अब अगर हम बात करें डॉर्सल लेटरल जेनिकुलेट बॉडी की बाकी चार लेयर्स की तो उनमें से भी सिग्नल जो पी गैंग्लियन के थ्रू पार्वोसेलुलर लेयर से आएंगे वो भी आएंगे लेयर फोर के पास, लेकिन डिवीजन्स अलग होंगी। यहाँ पे कहाँ था सी अल्फ़ा के पास, जबकि यहाँ पे सी बीटा और सी ए, सॉरी सी बीटा और ए लेयर जो है फोर में जो लेयर ए है और सी बीटा लेयर है वहाँ पे आके इनपुट सिग्नल टर्मिनेट कर रहे हैं सबसे ऊपर वाली और सबसे नीचे वाली लेयर में, और उसके बाद सिग्नल जो है वो ऊपर और नीचे की तरफ जा रहे हैं। और स्पेसिफिक फीचर ये है यहाँ पे बताया हुआ है कलर ब्लॉब्स के बारे में, क्योंकि जो पार्वोसेलुलर लेयर है या जो पी रेटिनल गैंग्लियन है वो कलर विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, इसलिए सिग्नल्स यहाँ से कलर ब्लॉब्स के पास जाते हैं और ये ब्लॉब्स जो है वो फिर कलर विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो इस तरह से primary visual cortex के अंदर हमारे पास इंपल्सेज आती हैं डॉर्सल लेटरल जेनिकुलेट बॉडी से दो रास्तों से, या तो मैग्नोसेलुलर लेयर के through black and white vision fast conducting, या फिर पार्वोसेलुलर लेयर के थ्रू जो कि स्लो कंडक्टिंग ज़रूर है, लेकिन इसमें से जो इम्पल्सेज होती हैं या आगे फर्दर ब्रांचेस कलर ब्लॉब्स के पास भी जाती हैं और कलरफुल विजन हमें मिलती है। और इस पैरे के अंदर वो ये बता रहा है कि जैसे आपने बाकी कॉर्टेक्स के अंदर भी पढ़ा था, हमने कहा था कि हर कॉर्टेक्स के अंदर वर्टिकल कॉलम्स पड़े हुए होते हैं, तो इस primary visual cortex में भी इस तरह की वर्टिकल कॉलम्स होंगे। हर वर्टिकल कॉलम का जो डायमीटर है वो थर्टी टू फिफ्टी माइक्रोमीटर होगा और हर कॉर्टिकल के अंदर थाउजेंड ऑफ फंक्शनल न्यूरॉन्स पड़ी हुई होंगी, ठीक है। और फिर ये बताया हुआ है कि सिग्नल्स कैसे लेयर फोर में पहुंचने के बाद ऊपर लेयर वन टू थ्री की तरफ भी जाएंगे और डीपली फोर फाइव की तरफ भी लेसर डिस्टेंस वाले वन टू थ्री की तरफ जाएंगे फर्दर प्रोसेसिंग के बाद, और लार्जर डिस्टेंस वाले सिग्नल्स फाइव और सिक्स की तरफ आएंगे, ठीक है। फिर अब ये विजुअल सिग्नल की इंटरेक्शन के बारे में बता रहा है, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट सी बात है। अच्छा, यहाँ से जो चीज़ मुझे समझ आ रही है, वैसे मुझे इतनी अच्छी समझ नहीं आ रही, लेकिन यहाँ पे बस वो यही बात कर रहा है कि दोनों आइज़ में से जब हमारे पास सिग्नल जाते हैं, यहाँ से फॉर एग्जांपल हमारे पास कौन से जा रहे हैं, इप्सीलेटरली जा रहे हैं, यानी लेटरल हाफ के जा रहे हैं, और इधर से हमारे पास क्या आ रहे हैं, टेम्पोरल हाफ के। तो ये सिग्नल्स एक दूसरे से सेपरेट रहते हैं, सेपरेट रहते हैं। इवन कि हमने कहा डॉर्सल लेटरल जेनिकुलेट बॉडी में भी जब तक ये गए थे तब तक भी ये सेपरेट थे, सेपरेट लेयर्स में ये टर्मिनेट हुए। फिर उसके बाद वहाँ से जब ये सिग्नल चले जाते हैं हमारे पास, समझ लो primary visual cortex में, ठीक है, primary visual cortex में डिफरेंट वर्टिकल कॉलम्स में ये सिग्नल सिग्नल्स जो हैं वो जाते हैं। अब वहाँ पे ना अगर जब ये हमारे पास आ, मतलब इमेज क्रिएट हुआ था और रेटिना के ऊपर सेम पॉइंट पे था, ठीक है, दोनों आंखों के रेटिना पे एग्जैक्ट इमेज क्रिएट हुई है। जैसे मैं अपने सामने एक लड़की को देख रही हूँ और वो जो वो उसका जो कॉरेस्पॉन्डिंग इमेज बन रहा है मेरी दोनों आंखों के रेटिना पे सेम पॉइंट पे अगर बन रहा है तो ये आपस में क्या हो जाएंगी, रजिस्टर्ड हो जाएंगी। रजिस्टर्ड होने का मतलब है इनका जो कॉरेस्पॉन्डिंग इमेज बन रहा था रेटिना के ऊपर वो सेम पॉइंट पे था, इसीलिए जब ये Primary visual cortex में जाएंगी तो वहाँ जाके ये फ्यूज़ हो जाएंगी और मुझे दोनों आंखों से वो एक ही लड़की नज़र आएगी, दो लड़कियाँ या मतलब डिफरेंट चीज़ें नज़र नहीं आएंगी। तो यहाँ पर जाके अगर ये रजिस्टर्ड होंगी तो Primary cortex में जाके ये लेयर्स आपस में फ्यूज़ हो जाएंगी और फिर एट अ टाइम हम एक चीज़ देख रहे होंगे दोनों आंखों से, ठीक है। तो रजिस्टर्ड तब होती हैं इंपल्सेस कि जब रेटिना पे किसी एक पॉइंट का, किसी एक ऑब्जेक्ट का जो इमेज रेटिना पे बन रहा है वो कॉरेस्पॉन्डिंग पॉइंट पे बने, और अगर कॉरेस्पॉन्डिंग पॉइंट पे होगा तो हम कहेंगे कि ये रजिस्टर्ड है। रजिस्टर्ड होगा तो Primary visual cortex में जाके ये फ्यूज़ कर जाएंगे और हमें सेम इमेज नजर आएगा। जैसे हम आंख से एट अ टाइम बोर्ड पे देख रहे हैं या किसी लड़की को देख रहे हैं या अपने सामने किसी भी ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं तो दोनों आंखों की मदद से हम उस एक ऑब्जेक्ट को क्यों देख पाते हैं, क्योंकि दोनों आंखों में से जो इंपल्सेस जा रही होती हैं वो आगे जाके रजिस्टर्ड हुई हुई होती हैं और फ्यूज़ हो जाती हैं। दैट्स हम एक इमेज देखते हैं। तो अगर ऐसा नहीं होगा, रेटिना पे उनकी इमेज एक जगह पे नहीं बनेगी तो वो फ्यूज़ नहीं करेंगी, वो अनरजिस्टर्ड होंगी और अनरजिस्टर्ड जो रेज होती हैं वो इंपॉर्टेंट होती हैं स्टीरोप्सिस के प्रोसेस में, ठीक है। तो यही बात इस पर लिखी हुई है, यहाँ तक मुझे यही समझ आया है। अब आगे यहाँ पे बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ उसने डिस्कस की है, वो ये बता रहा है कि जैसे कि हमने ऑलरेडी बात कर लिया कि जितने भी सिग्नल्स होते हैं वो Primary visual cortex में जाते हैं और वहाँ से Secondary visual cortex में जाते हैं और Secondary visual cortex में जाके एनालाइज होते हैं। तो इन सिग्नल्स को एनालाइज करने के लिए Secondary visual cortex में दो एरियाज़ मौजूद हैं। एक वो एरिया है जो हमें किसी भी ऑब्जेक्ट की थ्री डायमेंशनल इमेज के बारे में, उसके ग्रॉस फीचर्स के बारे में, उसकी मूवमेंट के बारे में बताएगा, और एक वो एरिया है जो उसकी विजन डिटेल और कलर के बारे में हमें एनालाइज करके बताएगा। पहले तो हम देखेंगे कि ये चीज़ है कैसी, ठीक है, जो चीज़ हम देख रहे हैं Primary visual cortex में जा रहे हैं, फिर Secondary में, फिर हम उसको एनालाइज करना शुरू करते हैं कि ये ट्रायंगुलर है, ये ओवल है, ये टेढ़ी मेढ़ी है, अच्छा ये मूव कर रही है। तो ये सारी एनालाइजेशन हमें कौन देता है, ये three dimensional area with in with association with secondary somatosensory association area. और फिर जब हम ये बताते हैं कि अच्छा ये ब्लैक कलर की है, ये ब्लू कलर की है, यहाँ ऊपर से थोड़ी रेड कलर की है, तो जो हम कलर विजन की डिटेल शो करते हैं उसके लिए एक विजन एरिया मौजूद होता है। यहाँ पे उसने बताया हुआ है, आप इस थ्योरी को देख के मत समझें कि मुश्किल है, बहुत ज़्यादा आसान लिखा हुआ है। इस डायग्राम के अंदर वो बताना चाह रहा है हमें कि अगर आप ब्लैक एरोज़ को देखेंगे तो ये ब्लैक एरोज जो है Primary visual cortex से कहाँ जाते हैं, इस एरिया में जाते हैं, और ये एरिया हमें उसकी थ्री डायमेंशनल इमेज को रिकग्नाइज करने में, उसकी ग्रॉस फीचर को रिकग्नाइज करने में हेल्प करता है अलॉन्ग विद सोमैटोसेंसरी एरिया, क्योंकि सोमैटोसेंसरी एसोसिएशन एरिया अगर आपको याद हो कि क्या करता था, हमें किसी भी इमेज के <clears throat> shape को, टेक्सचर को सेंस करने में हेल्प करता था। तो उसकी मदद से हम क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं उसके ग्रॉस फीचर्स को, उसकी अपीयरेंस को, उसकी फिजिकल अपीयरेंस को, उसकी मूवमेंट को। और फिर कुछ एरोज, ये रेड एरोज जो जा रहे हैं इस एरिया की तरफ, ये वाला जो एरिया है सारे का सारा, ये हमें हेल्प करता है उसकी विजन डिटेल को एनालाइज करने के बारे में। तो ये जो है वो यहाँ पे हमें दो चीज़ें बताई हुई है कि किस तरह एनालिसिस होती है उसकी स्ट्रक्चर की, फॉर्म की, मूवमेंट की, और साथ ही साथ किस तरह उसकी एनालिसिस होती है कलर विजन की।